हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel all ideas notification channel में। Samiksha Adhikari bharti इलाहाबाद एससीआरओ ने एक रिक्रूटमेंट notification जारी की है। इसमें आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। 22/10/2021 से इसमें जो है आप आवेदन कर सकते हैं। आज से स्टार्ट हो गई है, आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट 11/11/2021 तक, 11 नवंबर 2021 तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी जो होने वाली है यहाँ पे आपकी सैंतालीस हज़ार छः सौ, ये आपकी इनिशियल सैलरी है। अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग सैलरी स्ट्रक्चर है, वो हम notification में क्लियर करेंगे। तो इसे आप ऑल इंडिया वैकेंसी है, इसे आप चाहे तो किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ये इलाहाबाद एस सी आर ओ के साइड से वैकेंसी निकाली गई है। तो इसकी क्या एलिजिबिलिटी है, क्या education qualification है, क्या इसमें आपका syllabus होने वाला है और कितना फ़ी इसमें लगेगा, तो ये सब हम notification में क्लियर करेंगे। notification में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा ताकि वीडियो के जितने भी notification होंगे वो सबसे पहले आप तक पहुँच सकेंगे।
तो फ्रेंड्स, ये है कुछ इंपॉर्टेंट डेट जिसमें आप देख सकते हैं एप्लीकेशन बीइंग 22/10/2021 से आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। Last date for apply online 11 नवंबर 2021 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। पे Exam fee last date, इसमें आप Exam fee जो है पेमेंट कर सकते हैं। लास्ट डेट इसका दिया गया है 12 नवंबर 2021 तक आप इसमें पेमेंट कर सकते हैं। ऑनलाइन करेक्शन डेट में आपको यहाँ पे दिया गया है, अगर आपके फॉर्म में कोई मिस्टेक हो जाती है, किसी भी तरह की गलती हो जाती है तो आप उसको करेक्ट कर सकते हैं। 13 से 14 नवंबर आपको 2 दिन का समय दिया गया है, फॉर्म को जो है आप करेक्ट कर सकते हैं। सीबीटी एग्ज़ाम डेट, इसमें आपकी एग्ज़ाम की जो पैटर्न होने वाली है कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगी, जहाँ पे आपकी अभी notification जारी नहीं हुई है। अब एप्लीकेशन फ़ी की बात कर लेते हैं। ओबीसी जनरल कैंडिडेट के लिए eight hundred rupees, S C S T candidate के लिए सिक्स हंड्रेड रुपीज़ दिया गया है, जिसे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं debit card, credit card, net banking के थ्रू। अब एज लिमिट की बात कर ले कि मिनिमम एज और मैक्सिमम एज क्या रखा गया है, तो मिनिमम इसमें एज जो रखा गया है 21 ईयर, मैक्सिमम एज 35 ईयर रखा गया है, जिसमें 1/7/2021 के बेसिस पे आपका एज काउंट किया जाएगा। यहाँ पे आपको अपर लिमिट में एज रिलैक्सेशन भी मिल जाता है। अब वैकेंसी की बात कर ले तो वैकेंसी जो है इसमें आपको इस बार 29 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। अब बात करते हैं कि किस किस पोस्ट के लिए कितनी कितनी वैकेंसी है। तो सबसे पहले बात करते हैं रिव्यू ऑफिसर हिंदी के लिए। रिव्यू ऑफिसर हिंदी के लिए वैकेंसी इस बार 27 निकाली गई है, जिसमें आपको एलिजिबिलिटी क्या क्या लग रहा है वो आप देख सकते हैं। यहाँ पे bachelor degree preferably with English and Hindi at the intermediate and graduate level with N I E L I T C C C zero level computer degree diploma and 25 word per minute English computer typing speed. इसमें आपको बैचलर डिग्री होनी चाहिए इंग्लिश एंड हिंदी सब्जेक्ट में।
उसके बाद इंटरमीडिएट एंड ग्रेजुएट लेवल जो है आपकी यहाँ पे होनी चाहिए with N I E L I C, इसमें आपको सर्टिफिकेट होनी चाहिए सी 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 का जीरो लेवल और कंप्यूटर डिग्री आपके पास होनी चाहिए और डिप्लोमा होनी चाहिए कंप्यूटर डिग्री में, जिसमें आपको twenty five word per minute English computer typing आनी चाहिए। यहाँ पे आपकी टाइपिंग भी होगी जिसमें आपको 25 वर्ड पर मिनट जो है दिया गया है इंग्लिश टाइपिंग का। कर लेते हैं रिव्यू ऑफिसर उर्दू की, तो इसमें आपको टोटल पोस्ट इस बार जो देखने मिल रहा है वो आपको टोटल पोस्ट यहाँ पे दो दिया गया है, जिसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे दिया गया है bachelor degree with Arabic lecturer, Persian lecturer, Urdu lecturer and one of the subject N I E L I T C C C zero level computer degree diploma with twenty five word per minute English computer typing. तो इसमें आपको जो है बैचलर डिग्री मांगा जा रहा है अरबिक लेक्चरर से, पार्शियन लेक्चरर से, उर्दू लेक्चरर से and one of the subject, इसमें कोई भी सब्जेक्ट आपके आपके पास होनी चाहिए, जैसे N I E L I T C C C की डिग्री होनी चाहिए, जीरो लेवल का सर्टिफिकेट होना चाहिए, या कंप्यूटर डिग्री से अगर आप डिप्लोमा किए हैं तो उसकी सर्टिफिकेट आपके पास होनी चाहिए और आपको इंग्लिश टाइपिंग करने आनी चाहिए twenty five word per minute English typing. आप चाहे तो यहाँ पे कैटेगरीज वाइज वैकेंसी भी देख सकते हैं। यहाँ पे आपको जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आप वहाँ पे वैकेंसी देख सकते हैं कि आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसके लिए आपको यहाँ पे कितने कितने पोस्ट हैं। तो सबसे पहले रिव्यू ऑफिसर Samiksha Adhikari हिंदी की बात करें तो इसमें आपको जनरल कैटेगरी के लिए 15 सीट है, ओबीसी कैंडिडेट के लिए 7 सीट, एससी कैंडिडेट के लिए 5, एसटी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे कोई भी सीट नहीं है। एंड टोटल सीट की बात करें तो 27 टोटल सीट इस बार रिव्यू ऑफिसर Samiksha Adhikari के लिए दिया गया है। अब बात करें रिव्यू ऑफिसर Samiksha Adhikari उर्दू के लिए, तो इसमें आपको जनरल कैटेगरी के लिए 2 सीट है, ओबीसी कैंडिडेट के लिए 0, एससी एसटी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे कोई भी सीट नहीं है, तो इस बार इसमें आपको 2 सीट देखने को मिलेंगे उर्दू के लिए। तो टोटल सीट यहाँ पे 29 दिया गया है इस बार Samiksha Adhikari का। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ इंपॉर्टेंट notification. अगर आप इसकी क्राइटेरिया को, एजुकेशन क्वालिफिकेशन को फुलफिल करते हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह का वीडियो आपको मिलते रहे तो आप हमारे चैनल को subscribe कर लीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।